5 habits of successful people जी हाँ, आज का हमारा topic है 5 ऐसी आदते जो success दिलाती है मेरा नाम है Dr. Meghna Dixit और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ discuss करने जा रहे हूँ कौन सी ऐसी 5 आदते हैं महत्वपूर्ण आदते हैं जिससे इंसान को success मिलता है या successful लोग ये 5 आदतों को उनके पास रखते हैं तो चलिए, सबसे पहली आदत हम समझते हैं कि successful लोग जो होते हैं आप उनको अकसर देखेंगे कि वो बताते हैं कि वो किस चीज में successful है यानि कि वो एक चीज पकड़ते हैं और उसको pursue करते हैं कि आप मिलेंगे लोगों से तो आप से कहेंगे कि मैं बहुत ही अच्छा डांसर हूँ या मैं बहुत ही अच्छी पेंटिंग मनाती हूँ या वो कहेंगे कि मैं बहुत अच्छा बिस्निसमन हूँ मैं बहुत ही अच्छे तरीके से लोगों को manage कर पाता हूं, team management skill मेरी बहुत अच्छी है, तो कोई भी एक skill को ये लोग पकड़ते हैं और उसको excellence मिलाते हैं, मतलब उसको बढ़िया तरीके से अपने अंदर लाते हैं, और वो ही बताते हैं, ये चूपते नहीं है, ये देखें, एक होता है कि कई बार लोग कहते हैं कि अरे मैं अपने बारे में कैसे बता हूं, देखें, success आपको तब ही मिलता है, आप कितने भी बहतरीन और कितने भी अच्छे हो अपने काम में, लेकिन अगर आप अपने काम से लोगों की help नहीं कर सकते, किसी भी तरह से, भले आप उनको entertain करे, भले आप उनको feel good कराए, भले आप उनको job दे या उनका कोई काम करे, जब तब तक कि आप लोगों को अपने skills से help नहीं करेंगे, तब तक आप उसको, आप उसके पैसे से monetary benefit या even fame, popularity, success उससे बिना उसके नहीं आएगा, तो आपके पास ऐसी कौन सी चीज है, और अगर आपके पास ऐसी कोई चीज नहीं है, कोई चीज कोई लोग जो होते है किसी skills मे naturally talented होते हैं, उनको naturally मतलब वो बच्पन से उनको पता होता है उनको करना क्या है, लेकिन कई ऐसे successful लोग हैं, जिनको पता नहीं होता है कि उनको करना क्या है, लेकिन वो कोशिश करते करते उसमें बढ़िया बन जाते, तो आप ऐसा कौन सा skill आपके अंदर है, जो आप naturally अच् करते हैं, दूसरी बात, यह बहुत ही important चीज है, जो दूसरी आदत में आपको बता रहे हूं, क्या होता है, कि इंसान जो है, वो चोटी-चोटी आदतों से बनता है, उसकी जो पूरी life बनती है, जो चोटी-चोटी आदतों से बनती है, बहले ही वो आप आप देखे कि आप सुबह कितने बचे उठ रहे हैं, उठने के बाद आप क्या कर रहे हैं, आप कौन सा काम पहले करते हैं, आप की सर देखे, चोटी-चोटी आदते हैं हमारे life में जो होती है, हम उठते हैं, बातरूम जाते हैं, नहाते हैं, बहार आते हैं, तयार होते हैं, आप जो कुछ भी काम करते हैं, तो जिस तरह से आपकी आदते रहती हैं, वैसे इंसान बनता है, तो सकसेसफुल और अनसकसेसफुल इंसान में यही फरक होता है, कि आदतों का फरक होता है, कौन सी आदते होती है, सबसे पहले मैंने आपको अपने उनके आदत बताई, कि एक स्किल पकड़ते है आसमें बढ़िया बनते हैं और उसी के बारे में बात करते हैं उनको खराब नहीं लगता है, वो यह नहीं सोचते हैं कि लोग मेरे बारे में क्या सुचेंगे, अगर मैं अपने बारे में बता हो तो? ने वो यह नहीं सोचते हैं, वो अपना trumpet खुदी बचाते हैं, okay? कि दूसरी आदत successful इंसान की यह होती है कि वो rejection से बहुत जल्दी bounce back कर जाते जी हां rejection किसको नहीं होता है आपको लगता है बाहर से जब हम successful इंसान को देखते है तो उसको लगता है आप सारे लोगों के बड़े-बड़े लोगों की बाते लीजे जैसे कि Henry Ford है या आप Walt Disney है इनको देखें दोनों लोगों ने bankruptcy तक फाइल की थी अपने लाइफ में और उसके बाद ये bounce back होके इन्होंने अपने बड़े-बड़े बिजनेस किये आप JK Rawlings जो है Harry Potter की राइटर उनके बारे में जानते होंगे कि वो डिप्रस थी डिवोर्सी थी छोटी बच्ची थी जिसको पाल नहीं पारे थी अच्छे तरीके से और परिशान थी उनके पास एक रुपया नहीं था जब उन्होंने Harry Potter लिखी तब उनको दस publishing houses ने reject कर दिया गया था और उसके बाद दो साल के बाद उनको Bloomberg Publishing ने उनकी Harry Potter की बुक को पब्लिश किया और उसके बाद तो दुनिया जानती है उन्होंने जो इतिहास रचा दूर तक क्यों जाए अगर हम सोचे हमारे भारत में हम सोचे तो चलिए हम अमिताब बच्चन जी की बात करते हैं कि जब अमिताब बच्चन जी फिल्म में आन सकते हैं कि वह इंसान के आवाज के पीछे हम इतने पागल है उनकी आवाज ही उनकी स्ट्रेंथ बन गई है सोचिए आपकी हर एक इंसान जब वो उस मुकंमल या उस जगह पे पहुंचता है उसके पहले उसने कई जगह पे ठोक्रे खाई होती है और ऐसे सारी कहानिया आपको मिलेंगी हजारों कहानिया ऐसे आपको गुगल पर मिलेंगी अगर आप गुगल करेंगे कि किस किस को इंसान ऐसे है जिन्होंने रिजेक्शन लिए एपस्ट सब्सकें , जैसे इसको ना सुनाई देगी यह तुम इसके लायक नहीं हो वो तुनंत अपने श्ट में चला जाता है वो ना के बराबर उसको ना समझ लेता hour उसके बाद उस चीज को करका ही नहीं है, so successful इंसान जो है, वो ना सुनने के बाद भी, कई बार ना सुनने के बाद भी, अलग दर्वाजा खटकटा आता है, और ऐसे लोगों की मदद उपर वाला भी करता है, तीसरी हैबिट जो है, तीसरी हैबिट जो successful इंसान की है, वो अपने आप पर विश्वास रखते है, जी हाँ, यह बहुत ही important चीज है, अपने आप पर trust होना, आपने आप पर belief होना, आपने आप पर faith होना, कि मैं कर सकता हूँ, या मैं कर सकती हूँ, यह आदत को बनाना बहुती important है, सबसे important चीज अगर आपको success में है, तो खुद पर इंसान की होती है और देखिया सुनेगा यह बहुत ही इंपोर्डन आधत है ऑके सेस्फफल इंसान अपनी गोल की तरफ हर रोज हर रोज मैं बतारी फिर से हर रोज आक्षिन लेता है यह नहीं कि मैं कल ले लूँगा परसो ले लूँगा हफ्ते बर में ले लूँगा महिने करके बाद ले रूँगा Nah successful इंसान रोज अक्षेन लेता है जैसे हम कहने से भून बुन से सागर बनता है उसी तरह से successful इंसान जो है वह वो रोज अपने गोल की तरफ एक्षिन लेता है किसी को फोन करना है अपनी डायरी में लिखना है कोई स्किल जमाना है कोई माइंड के वपर काम करना है आज मैं अपने बिलीब पर कैसे काम करूं आज मैं अपने फियर को अपने अंदर से कैसे भगाऊं हर रोज अपने गोल के बारे में सोचता है को Regal इनसान की सबसे महत्वपुर्ण आदत मैंने सबसे लास्ट में रखें आपके लिए जो सक्सेस्पुल लोग होते हैं वो दो चीजे जरूर करते हैं कि थे जो अनसक्सुस्फ्फुल लोग नहीं करते हैं So तो successful इंसान सबसे पहला काम करता है, जो सबसे मुश्किल हो, सबसे मुश्किल काम उनको जो लगता है, वो करते हैं, और दूसरी आदत है, सबसे boring काम भी उसी तरह से करते हैं, सबसे boring काम, अधिकतर लोग जो होते हैं, unsuccessful इस रहे जाते हैं, क्योंकि वो जो boring लगने वाले काम ह मूझे होते हैं रोज मरुरा के काम होते हैं उनको करने में इंटरेस्ट नहीं रखते हैं छोड़ देते हैं बोर हो गया मूड में चले गया अगर आप अपने मूड को ज्यादा तवज्जु दोएंगे तो आप कभी सक्सेस्फुल नहीं होंगे सक्सेस्फुल लोग एक्षिन लेते हैं इन स्पाइट ऑफ उनका जो कुछ भी मूड हो तो दो लास्ट वाले पॉइंट को जरूर याद रखीगा सबसे मुश्किल काम को सक्सेस्फुल लोग करते हैं और दूसरा काम वो करते हैं जो सबसे ज़ादा बोरिंग हो ऐसा कौन सा मुश्किल काम है आपकी लाइफ में जो आप अब तक टाले जा रहें किसे मैं बता रही हूं मेरे का मेरे लाइफ में सबसे मुश्किल काम कौन सा था मेरे मैं तेइस साल की प्राक्टिस कर चुकी हूं मैं तेइस साल में हजार लोगों के साथ मैंने काम किया है से लेकर के हमार आप जसे लोगों के साथ प्रोफेशनल से अंटरपेनर से हर किसी के साथ मैंने काम किया है मेरा काम है लोगों के माइंड से पर काम करना और उनको हेल्प करना कि वो अपनी लाइप में कैसे टाइम को कॉंपरेस करें और सक्सेस को बहुत जल्दी कमाएं लेकि सबसे मुश्किल जी था कि मैं कैसे कामरा की सामने आकर के बात करूए सामने लोग को टेन तो मुझे अच्छा लगता है बात करनाister कि लिकिन मुझे मालूम है कि आज अगर मुझे अपने गॉल को अचीव करना है जो मुझे करोड़ों जो लोगों तक अपनी बात को पहुचाना है, अपने message को पहुचाना है, उनकी life में बदलाव लाना है, तो मेरे लिए सबसे fast medium है, यह YouTube, यह camera, और आज मैं इस camera के सामने आसानी से बात कर पा रही हूँ, तो कौन सी ऐसी चीज है आपकी life में, जो आपको difficult लगती है, जो आप नहीं कर पा रहे उसको सबसे पहले कीजिए, क्योंकि वो सबसे बड़ा obstacle है, वो सबसे बड़ा अर्चन है आपकी बड़े mission के लिए, आपके बड़े goal को अचीव करने के लिए, और दूसरी काम आपको करना, आपको कितना भी boring लगे कोई काम, लेकिन अगर वो काम जरूरी है करना, तो उसको पूरे दिल लगा के 100% लगा के उसको काम कीजिएगा, जैसे कि आप कोई ऐसा काम कर रहे हो, जिसमें आपको बहुत ही excitement लगती हो, तो दोस्तों यह रही आपकी 5 आदते, तो अगर तो आपको इसमें से कोई भी आदत ऐसे लगती है कि आप तुरंत अपनाना चाहेंगे, त तो किसी की help लेंगे अपनी sphere को अपनी self-doubt को भगाने के लिए, आप actions लेंगे, और अगर actions लेने के आदत आप डालना चाहते, तो कौन सा action आप सब से पहले लेंगे, और कौन सा action आप लगातार लेंगे, आप कौन सा ऐसा cut-in काम करेंगे, जो आपने बहुत महीनों से सालो से पीछे रखा हुआ है, क्या करेंगे आप, कौन सी आदत आप बदलेंगे अपनी, देखे, छोटी-छोटी आदते आप अपनी बदलेंगे ना, रोज, तो सोचे, तीन सो पैसट दीन में, तीन सो पैसट आदते बदलेंगे आप, और रोज, रोज आप एक डिगरी शिफ् आप दिगरी शिफ्ट हो जाएगा, सोचे, आपकी लाइफ, तीन सो पैसट दीगरी शिफ्ट होगी, कैसे होगी आपकी लाइफ, जिब वो शिफ्ट होगी, अगर इन चोटी-छोटी आदतों को आप बदलते हैं, या आदतों को अपनाते हैं, थैंक्यू सो मच, आपने या फैमिली मेंबर के साथ अगर आप उनकी केर करते हैं और सब्सक्राइब करना मत भूलिये इस चैनल को और बेल आइकन को भी हिट करना मत भूलियेगा मेरा नाम है डॉक्टर मेगना दिक्षित और मैं आपसे फिर मिलूंगी अगले वीडियो पर थैंक्यू वेरी माच